जैहिन इससे पहले एक वीडियो जिसमें हम बताये थे वेक 12 के बारे में तो वहाँ कई लोग उन्हें पूछा आगी सर उपर का तार घिस क्यों नहीं जाता है तो इस वीडियो में हम लोग 8-8 समझेंगे देखें रेल का जो खंबा होता है ये खंबा इस खंबे को हम लोग कहते हैं मास्ट ये खंबा कहलाता है मास्ट एक खंबे से दूसरे खंबे की जो दूरी होती है उस दूरी को कहते हैं span एक खंबे से दूसरे खंबे की span जो दूरी होती है वो लगवग 60 मीटर की होती है लेकिन ये दूरी घुमाव पर थोड़ा कम कर दिये जाता है अगर घुमाव जादे है तो दूरी को और कम कर दिये जाएगा अब आप देखे होंगे कि रेलेवे के जो मास्ट होते हैं इन मास्ट पे कुछ नंबर लिखे रहते हैं जैसे आप देखें यहां लिखा है 54 बता 17 ऐसे आप देखते हैं 834 बता 3 ऐसे देखते होंगे यह नंबर क्यों आते हैं आप ट्रेन में सफर करते हुए इन नंबरों को देखे होंगे यह number इसलिए बनाए जाते हैं कि driver जब locomotive train को ले जा रहा होता है और रास्ते में अगर उसे track में कोई गड़बड़ी नजर आती है कि track गड़बड़ है कहीं तूट फूट हुई है तो कैसे बताएगा कि कहां पे गड़बड़ी आई थी इसी दूरी में खुझ लेंगे लोग कहां गड़बड़ी है तो यह होता है mast number अब आप देखिएगा जो mast होते हैं इनके बीच की दूरी तो span हो गई अब इसमें एक arm रहता है यह arm से तार गए रहता है उपर के तार को हम कहते है catenary wire और नीछे के तार को कहते है contact wire contact wire में ही current रहता है और उपर की catenary wire में current नहीं रहता है Catenary wire और Commercialinker and contact wire को जोड़ने का काम जो करता है वह drop up करता है यहां देखिए यह upper का wire है तो इसे हम लोग catenary wire कहेंगे इसमें current नहीं रहता है नीचे का wire ह taped यह ही Aquí current कि supply देता और यह बीच में जो इनको जोड़ के रखता है उन्हें क्या कहते हैं ड्रॉपर कहते हैं ड्रॉपर आप यह देख सकते हैं यह क्या है आपका ड्रॉपर है इसमें आप देखें तो आर्म हो गया इसका यह पकड़ के रखा है यह उपर वाला करेंट ही नहीं है नीचे वाला इसको पकड़ के रखता है, यह क्या हो जाता है, ड्रॉपर कहलाते हैं, सहनमें आए आपको? इसको हमेशा सीध में रखने के लिए हमको एक आटोमेटिक इस पर टेंशन, एक तनाव देना होता है, जिसे हम आटो टेंशनिंग कहते हैं, आप ट्रेन में सफर करते हुए देखें होंगे, कि आप इसको 3 पूली आरेज्मेंट देखें होंगे, इसमें 3 पूली लगा जाता ह यह लटका दिया होगा इसको यह लटका देने से उस पर तनाव हमेशा बना रहता है अब आप पूछेंगे इसका टोटल वेट कितना होता है तो आटो टेंशनिंग का टोटल वेट 667 kg होता है इसमें आप देखेंगे तोटा 18 ठो इसमें बॉक्स लगाए रहते हैं जिसमें से 40 kg का सोला बॉक्स होता है तो टोटल 640 हो गया 20 kg का एक बॉक्स हो गया इसका 20 kg और 5 kg का इस तरह से देखेंगे तो 665 kg होता है और नीचे एक ठो पत्तर लगा होता है लोहे का वो 2 kg तो इस प्रकार इस तरह से हम लोग 667 kg का टेंशन इस पर मेंटेन रखते हैं ताकि यह तार हमेशा हर एक मौसम में इसमें तनाव बरकरार रहे हैं अब बात करते हैं कि इस जो कॉंटेक्ट वायर है उससे करेंट को रिसीब कैसे किया जाता है तो करेंट रिसीब करने वाले को हम पेंटोग्राफ कहते हैं यह पेंटोग्राफ इससे जुड़ा रहाता है अब आप कहेंगे के पट्रियां कहीं ऊपर नीचे होती है तो तार भी भी जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं हो तो पीछे से push करके ही है और अगर तार नीचे है तो यह वापस चलाएगा इसमें वाल लगा रहाता है कि अगर तार नीचे आ रहा है तो उधर के pressure से यह इधर आ जाता है लेकिन अगर उधर pressure कम है तो यह धकेल देता है तो इस प्रकार एर प्रेसर द्वारा हम पेंटोग्राफ को उपर नीचे करके देख सकते हैं अब ये पेंटोग्राफ घिस्ता क्यूं नहीं है तो ध्यान दीजे जो तार होता है उपर वाला वो contact wire वो copper का होता है मजबूत होता है और ये जो पेंटोग्राफ होता है इसका जो उपरी face होता है जो contact में रहता है wire के उसको जान बूच कर हम नरम लोहा को बनाते हैं क्योंकि दो चीजों में अगर घिसावट होती है तो वही घिस्ता है जो कमजोर होता है तो जान बूच कर पेंटोग्राफ का उपरी भाग हम नरम लोहा का बनाते हैं कि इसमें घिसावट जल्दी हो जाए और एक चीज़ और जो wire ले जाये जाता है उसको एकदम straight नहीं ले जाये जाये हलका सा घुमा क्या तिर्चा कर दिये जाता है कही सीधा ताकि जो इस पर घिसावट हो वो एक अही जगह नहों हो इस पर घिसावट अलग-अलग जगहों पर होती रहती है आप इसको वीडियो में देखिएगा कैसे घिसावट अलग-अलग होती है और कैसे पेंटोग्राफ उपर नीचे हो सकता पेंटोग्राफ, वो सीधा में नहीं रहता है, वह इधर उदर हिलते रहता है, मतलब अजेस्ट करते रहता है, ताकि घिसावट केवल एक जगा ना आए, घिसावट चारों हो रहा है बराबर आए, क्योंकि एक घिसावट से वह जल्दी घिसेगा, और यह पेंटोग्राफ को हम लोग current receiver भी करते हैं क्योंकि यह current को receive करता है और यह हर speed पर हर एक height पर contact में इसको जोड़े रहता है आप देखेंगे इसमें कि contact wire इधर उधर भी हो रहा है लेकिन यह contact यह जो pentograph का उपर है यह काफी चोड़ा होता है जिस वज़े से उसको receive करते रहता है यह हमेशा contact और अगर घीस भी गया तो केवाल उपर के parts को बदल सकते हैं कितने का आएगा यह 2000 का पूरा pentograph थोड़ी ना बदलना पड़ेगा ऐसे pentograph बदलने पर पूरा जादे खर्च आएगा और wire बदलने में तो और जादे खर्च आ सकता है केवल उपर का भाग बदल देते हैं यह कुछ घीस जाएगा तब यहां आपको बस animation द्वारा यह दिखाने की कोशिस कर रहे हैं कि घीसा कितना घीसता है अब सवाल आता है कि pentograph जो होता है वो दो ठोते हैं एक engine में दो pentograph होता है एक आगे होता है एक पीछे होता है तो करते हैं लोग कि सर आप अगला pentograph उठाना चाहिए कि पिछला pentograph उठाना चाहिए आप इस train में देखेंगे तो इसका rear यानि पीछे वाला pentograph उठा है और इस train में देखेंगे तो इसका front यानी सामने वाला pentograph उठा हुआ है तो नियम की हिसाब से हमें पिछला pentograph उठाना चाहिए रीजन क्या है कि अगर पिछला pentograph उठाके इधर खीचेंगे तो एक प्रकार का ये खीचाओ बल को दर्सारा है किसी चीज को खीचना आसान होता है और अगर आप front pentograph को उठाकर अट्रेन खीचते हैं तो ये धकेले वाले push force को दिखाता है तो push करने में जादे energy loss होता है तो अगर pentograph आगे वाला रहेगा तो ये push force को दिखाएगा इसमें energy जादे loss होगी engine की और अगर वही pentograph rear यानी पीछे का उठा रहेगा तो ये pull force को दिखाता है खीचाओ को जिससे की engine की energy बचेगी आप इस आधार पर आप देखेंगे ये एक engine खड़ा है इस engine का ये वाला pentograph उठा हुआ है ये वाला अब आप बताईए इसको इधर जाना चाहिए या इस side जान जाना चाहिए इंजन है आपको कोई अपने दिमाग से बताईए आपको इसको किधर भेजा जाए जैन्मीन है कि हमको पिछला pentograph उठाना चाहिए तो ये उठा है इधर भेजेंगे तभी ना पिछला pentograph उठेगा आप अगर आप इसको देखे भी होंगे नहीं तो आप हला कि आप देखेंगे ट्रेन इधर आ रहा है और इसका ये वाला pentograph डाउन है और पिछला rare pentograph उपकिया गया है उसी को उठाए गया है अब ये ट्रेन यहां से किसी दूसरे boggy को जोड़ेगी इंजन जोड़ेगा इसको बागी से जब इस इंजन को जोड़ दिया जाएगा अब इस इंजन को उधर ले जाना है तो उधर वाला pentograph तो front हो जाएगा तब ये front को उठाना नहीं चाहिए तो front को नीचे कर दिया जाएगा इस front pentograph को चुकि ट्रेन को east direction में ले जाना है इसलिए east वाले pentograph को आप देखें इसको नीचे कर दिया गया और अब ये वाला front हो ये rear हो गया अब इधर के pentograph को उठा दिये जाएगा देखिए pentograph की height जो होती है वो adjust हो सकती है बहुत जादे भी हो सकती है कम भी हो सकती है actually Mumbai से दिल्ली तक में dedicated freight corridor बनाया जा रहा है वहाँ पर केवल मालगाडियां चलेंगी उस route पर और दो तल्ली मालगाडी चलेंगी मतल EMD locomotive, Elko locomotive, WAG, WAP ये इंजनों में difference बता दीजेगा तो उसमें अलग वीडियो बना सकते हैं लेकिन यहाँ पर देखिए यह train तो diesel से चलने वाली है इसके लिए क्या जरूआता है electric को लेने की लेकिन अगर सोचिए कि अगर यह electric locomotive रहता तो इसका जो pentograph था ये काफी high उठ चाना पड़ता pentograph तो high pentograph भी होते हैं सब देखिए यहाँ कि इसका pentograph कितना high है तो high pentograph भी हो सकते हैं यह air pressure पर होते हैं यह जादे उठ भी सकते हैं और नीचे भी रह सकते हैं यह double decker route में है तो यह depend करते हैं pentograph की high कि जो उपर OHE है overhead equipment उसका contact wire कितनी उचाई पर है उसी हिस आपसे एड़ेस्ट हो सकता है यह नीचे आ सकता है आई होप आप समझ गये होंगे इसके अलावे अगर आपको भी आप जानना चाहते हैं कि यह लाल वाला डिबबा यार्नी lhb कोच और यह नीले वाले डिबबे icf में क्या अंतर होता है आजकल जो इन्यान आ गये हैं EMD गये हैं हाला कि आप पहले देखेंगे तो एलकोल होते थे इसे चुरह बहुत हला करता था यह बला जग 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 धुआ फेकता था काला आई यह वह लग दुग जग चलता है यह बहुत तगड़ा है धुआ भी कम करता आये जो ट्रेक के यह नंबर लिखा है पोल नं होता होगा मालगाड़ी के अलग अलग डिब्बे देखते होंगे कुछ खूले है कुछ सपाथ है कुछ बंद है अगर इसके बारे में भी आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं उसको भी हम बिल्कुल कम समय में और आसान भासा में समझा देंगे आपको तब तक के यह जाहिन